नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे most important solid solid vehicle जिसका नाम है Cane sugar. व्हीकल का नाम है नेक्स्ट व्हीकल जो है solid vehicle cane sugar. General properties, ठीक है, ऑल्सो कॉल्ड सुक्रोज, इसे हम क्या बोलते हैं? सुक्रोज भी बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं? सुक्रोसम, सुक्रोज बोल दें, सुक्रोसम बोल दें। सैक्रम प्यूरिफिकेटम, क्या बोलेंगे? सैक्रम प्यूरिफिकेटम, ठीक है ना, या रिफाइंड शुगर भी बोलते हैं, मिश्री भी बोलते हैं और चीनी भी बोलते हैं। Sucrose, sucrosum, saccharum purificatum, refined sugar, मिश्री या चीनी, हम ये ऐसे बोलते हैं। आगे बात करेंगे chemical formula. Chemical formula C twelve H twenty two O eleven, ये इसका केमिकल फार्मूला है। सोर्स ऑफ Cane sugar, इसे बनाने के लिए हमें शुगर कैन, शुगर कैन मतलब होता है गन्ना, ठीक है ना, तो गन्ने से बनने वाला जो मटेरियल है उसको हम क्या बोलेंगे? Cane sugar, ठीक है ना। तो यदि आप शुगर केन वर्ड लिख रहे हैं मीन्स आप गन्ने की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, और इससे बनने वाला जो प्रोडक्ट उसका नाम क्या होता है? शुगर केन होता है। बीट रूट, शुगर केन से 15 से 20% बनाते हैं, बीट रूट से 12 से 5% बनाते हैं, एंड पाइनएप्पल का भी यूज़ करते हैं, कॉफ़ी का भी यूज़ करते हैं, आलमंड का भी यूज़ करते हैं और हनी का भी यूज़ करते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो Cane sugar है वो बनता किससे है? शुगर कैन से and beet sugar, beet root का यूज़ करके बनाया जाता है, ठीक है ना। कमर्शियली जो फॉर्म होता है वो इनसे फॉर्म होता है, ठीक है ना। आगे देखेंगे ये कैसा होता है? कलरलेस। कैसा होता है ये? कलरलेस होता है, स्लाइट वाइटिश होता है, ठीक है ना। अगला है ऑडरलेस, गंधहीन होता है, कोई सुगंध नहीं होती है। फिर है sweeter than sugar of milk, sugar of milk की तुलना में मीठा होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है, शुगर ऑफ मिल्क की तुलना में कैसा होता है? मीठा होता है। Easily soluble in water, water में कैसा होता है? इजीली सॉल्युबल होता है, लेकिन स्पेयरिंगली मतलब सॉल्युबल इन अल्कोहल, स्पेयरिंगली मतलब होता है प्रॉपरली वो डिसॉल्व नहीं होता है किसमें? अल्कोहल में, लेकिन वाटर में इजीली डिसॉल्व हो जाता है। एंड ऑप्टिकल जो रोटेशन है, ठीक है ना, वो होता है नॉट लेस देन, कितना एग्जैक्टली होता है, plus sixty five point nine zero, plus sixty five point nine zero होता है एट ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये general properties of cane sugar है, एग्जाम में आ सकती हैं, ठीक है ना। एक बार फिर रिवाइज करते हैं। Sucrose, sucrosum, saccharum, purificatum, refine sugar, मिश्री, चीनी, C twelve H twenty two O eleven, sugar cane, beet root, pineapple, coffee, almond, honey, इनसे बनाया जाता है। लेकिन मेन सोर्स कौन है, शुगर केन एंड बीट रूट है, ठीक है। इसके अलावा ये कलरलेस होता है, गंधहीन होता है, शुगर ऑफ मिल्क की तुलना में मीठा होगा, वाटर में इजीली डिजॉल्व होगा, पार्शियली डिजॉल्व किस में होगा, वो अल्कोहल में होगा। और इसका जो ऑप्टिकल रोटेशन होता है वो होता है plus sixty five point nine zero at twenty degree centigrade, ठीक है ना। देखते हैं Preparation of Cane Sugar या सुक्रोज। सुक्रोज या Cane Sugar को कैसे बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए हमें क्या करना है, sugar cane, sugar cane means क्या होता है, गन्ना। शुगर केन या गन्ना हम लेते हैं, उस गन्ने को हम लोग क्या करते हैं, आयरन रोलर मिल में लेके जाते हैं और आयरन रोलर मिल के द्वारा क्या करते हैं, उसे उसमें से क्या निकालते हैं, जूस निकालते हैं। तो शुगर केन से हम लोग क्या करते हैं, आयरन रोलर मिल के थ्रू क्या करते हैं, जूस फॉर्म करते हैं, जूस निकालते हैं। तो हमको उसमें 75% जूस मिलता है और बाकी जो गन्ने का जो टुकड़े होते हैं जूस निकालने के बाद हम उसे क्या बोलते हैं, सेलुलोज रेसिड्यू। तो हम क्या बोलेंगे, शुगर केन को क्या करेंगे हम लोग, आयरन रोलर मशीन में क्या करेंगे, क्रश्ड, मतलब उसे क्रश्ड करेंगे, उसमें से जूस निकालेंगे। जूस निकालने के बाद जो एक्स्ट्रा मटेरियल बचता है उसे हम क्या बोलेंगे, सेलुलोज रेसिड्यूज बोलेंगे। जो सेलुलोज रेसिड्यूज होते हैं इसे हम अलग कर देते हैं, लेकिन जो जूस होता है उस जूस में हम क्या मिलाते हैं, लाइम मतलब चूना मिलाते हैं, और चूना मिला चूना मिलाने के बाद उसे हीट करते हैं। Juice is heated with lime, lime मतलब चूना मिला के क्या करते हैं, उस जूस को हीट करते हैं। हीट करने के बाद जैसे ही हम उसमें चूना मिलाते हैं, चूना क्यों मिलाए हैं, क्योंकि जो चूना होता है वो उस जूस में प्रेजेंट जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसको रिमूव करने में हेल्प करता है। तो जैसे ही आप जूस को चूना मिला के हीट करते हैं तो उसके टॉप में हमें क्या मिलती है, कुछ impurities, most impurities will be collected at top, ठीक है ना। तो टॉप में हमको क्या होगी, यहाँ पर ऐसे ही ये जूस है मान लीजिए, तो ये हमको क्या होगा, इम्प्योरिटीज़ मिलेगी, जिसके हम जिसे हम क्या बोलते हैं, स्कम। स्कम।
जिसे हम क्या बोलते हैं, स्कम। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है। जो जैसे ही आप गन्ने के जूस में चूना मिलाते हैं और उसे हीट करते हैं तो आपको जो टॉप में जो इम्प्योरिटी मिलती है हम उसे क्या बोलते हैं, स्कम बोलते हैं। और ये जो स्कम होता है मीन्स जो इम्प्योरिटी है इज़ रिमूव्ड, उसे हम क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है ना। इसके बाद इस जो जो जूस है इसमें से हम क्या करते हैं, CO2 और SO2 को पास करते हैं। CO2 and SO2 को हम क्या करेंगे, इसमें से पास करेंगे, ठीक है ना। Then CO2 SO2 are passed one, इनमें से पास करते हैं। जैसे ही CO2 और SO2 इसमें से पास होती है तो ये इसमें प्रेजेंट जो कैल्शियम जो हमने मिलाए थे उससे क्या होगा, जो चूना मिला इसमें कैल्शियम है उससे क्या होता है, वो रिएक्ट करता है, ठीक है ना, और फॉर्म करता है क्या, CaCO3 and CaSO4। क्या फॉर्म करता है, CaCO3 और CaSO4 form करता है। और ये जो CaCO3 और जो CaSO4 होता है ये किस रूप में हमको मिलता है, प्रेसिपिटेट के रूप में मिलता है, एक थक्के के रूप में हमको क्या मिलता है, ठीक है ना। और उसके बाद इस प्रेसिपिटेट वाला जो जूस है जिसमें CaCO3 CaSO4 है उसे क्या करेंगे हम लोग, फिल्टर करते हैं और फिल्टर करके जो प्रेसिपिटेट होता है उसे हम क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। फिर एक बार हम देखते हैं हमने क्या लिया, गन्ना लिया, जिसे हमने क्या बोला है, शुगर केन बोला है। उस शुगर केन में से हमने क्या निकाला, जूस निकाला। जूस निकालने के बाद उसमें हमने क्या मिलाया, चूना मिलाया और उसे हीट किया। चूना क्यों मिलाया, क्योंकि जो उसमें इम्प्योरिटीज़ होती है उसको रिमूव करने के लिए। जैसे ही जूस में हम चूना मिलाते हैं और उसे हीट करते हैं तो उसके टॉप में सरफेस में क्या होगा, कुछ इम्प्योरिटीज़ आके जमा हो जाएंगी, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्कम बोलते हैं। और इस इम्प्योरिटी को या स्कम को हम लोग क्या करते हैं, रिमूव कर लेते हैं। उसके बाद इस जूस में से CO2 और SO2 को क्या करते हैं, पास करते हैं। जब ये CO2 और SO2 उसमें से पास होती है तो जो CO2 और SO2 होती है उस जूस में प्रेजेंट प्रेजेंट जो कैल्शियम होता है उससे बाइंड होता है और बाइंड होने के बाद क्या करता है, प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है। और जो एग्जैक्टली जो प्रेसिपिटेट है उसमें क्या होता है, CaCO3 और CaSO4। ये जो प्रेसिपिटेट है वाला जो जूस है इसे हम क्या करते हैं, फ़िल्टर करते हैं और फ़िल्टर करने के बाद हमें क्या करते हैं, प्रेसिपिटेट को रिमूव कर देते हैं और जो हमें फिल्ट्रेट मिलता है वो एक क्लीन फिल्ट्रेट हमको मिलता है या क्लीन फिल्टर में या क्लीन जूस हमें मिलता है, ठीक है ना। फिल्टर करने के बाद, प्रेसिपिटेट को रिमूव करने के बाद, ठीक, तो रिमूव प्रेसिपिटेट, ठीक है। देखते हैं हमें फाइनली प्रेसिपिटेट को फ़िल्टर करने के बाद जो फिल्ट्रेट मिला है, जो लिक्विड मिला है, जो जूस मिला है, हम उसे क्या बोलेंगे, फिल्ट्रेट बोलेंगे। उसके बाद इस फिल्ट्रेट को या जूस को बॉइल्ड अंडर रिड्यूस प्रेशर, कम प्रेशर के अंदर या रिड्यूस प्रेशर के अंदर क्या करते हैं, हम इसे फिर बॉईल करते हैं। और फॉर कंसंट्रेशन, फॉर कंसंट्रेशन जो हमें फिल्ट्रेट हुआ है हम उसे क्या करते हैं, बॉईल करते हैं अंडर रिड्यूस प्रेशर। जिसका क्यों करते हैं, क्योंकि उससे क्या हो जाए, वो जो जूस है वो कैसा हो जाए, कंसंट्रेट हो जाए। उसके बाद हम इसे क्या करते हैं, ठंडा करते हैं, कूल करते हैं, तो फिर हमें क्या मिलता है, फॉर क्रिस्टलाइजेशन। ठंडा क्यों करते हैं, क्रिस्टलाइजेशन मतलब वो क्या में कन्वर्ट हो जाए, क्रिस्टल में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसे कूल करते हैं। देन होल लिक्विड सेंट्रीफ्यूग्ड, उसे सेंट्रीफ्यूग करते हैं सेंट्रीफ्यूग मशीन से। कौन सी मशीन से, सेंट्रीफ्यूग मशीन से। सेंट्रीफ्यूग मशीन आती है, उस मशीन में क्या करते हैं, जो लिक्विड मिला है हमको उसे क्या करते हैं, पूरा सेंट्रीफ्यूग करते हैं। सेंट्रीफ्यूग करने के बाद crystal will be separate from mother liquor, mother liquor, ठीक है ना। तो जो हमको यहाँ लिक्विड मिला था उस लिक्विड में क्रिस्टल भी थे और लिक्विड भी था। जो क्रिस्टल थे वो सेंट्रीफ्यूग मशीन से कैसे हो गए, अलग हो गए, और जो लिक्विड था वो अलग हो गया। जो लिक्विड हमको बचा है, मिला है, हम उसे क्या बोलते हैं, मदर लिक्वर। हम उसे क्या बोल रहे हैं, मदर लिक्वर बोल रहे हैं, ठीक है। फिर से एक बार देखते हैं, फिल्ट्रेट हमको मिला, प्रेसिपिटेट को छानने के बाद हमें क्या मिला, फिल्ट्रेट मिला। उस फिल्ट्रेट को बॉईल करेंगे रिड्यूस अंडर प्रेशर, ठीक है। क्यों करते हैं, क्योंकि वो कैसा हो जाए, कंसंट्रेट हो जाए। उसका उसे ठंडा करते हैं, कूल करते हैं, काहे के लिए, क्रिस्टलाइजेशन के लिए, उसमें क्रिस्टल बन जाए इसलिए करते हैं। उसके बाद उस पूरे लिक्विड को, होल लिक्विड को हम लोग क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूग मशीन में क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूग करेंगे। सेंट्रीफ्यूग मशीन में, सेंट्रीफ्यूग मशीन जो होती है उसमें सेंट्रीफ्यूग करेंगे उसे, और सेंट्रीफ्यूग करने के बाद जो लिक्विड में जो क्रिस्टल थे वो अलग हो जाएंगे, लिक्विड अलग हो जाएगा। जो लिक्विड होता है हम उसे क्या बोलते हैं, मदर लिक्वर बोलते हैं। उस मदर लिक्वर को हम अलग कर लेते हैं, क्रिस्टल को अलग कर लेते हैं, और क्रिस्टल को हम लोग क्या करते हैं, देन ड्राई करते हैं। क्रिस्टल को हम लोग क्या करते हैं, ड्राई करते हैं। और ड्राई कैसे करते हैं, उसको ऐसे चैम्बर में ड्रॉप करते हैं जो कैसा होता है, गर्म हवा से भरा होता है। तो जो क्रिस्टल हैं उसको गर्म हवा वाले चैम्बर से क्या करेंगे, पास करेंगे, और उसके बाद हमको फाइनली क्या मिल जाएगा, वहाँ पर Cane sugar मिल जाएगा, सुक्रोज हमको बन के मिल जाएगा। तो ये कंप्लीट प्रोसेस होती है, बहुत इजी प्रोसेस है।
गन्ना लिए, गन्ने को आपने क्या किए, आयरन रोलर मिल में क्या करे, उसमें से जूस निकाले। जूस निकालने का जूस में हमने क्या मिला दिए, चूना मिला दी, लाइम मिला दिए। चूना क्यों मिला दी, क्योंकि उसमें जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो कैसी हो जाएं, अलग हो जाएं। जैसे हम चूना मिलाते हैं और जूस में, जूस और चूना मिला के उसे हम उसे क्या करते हैं, हीट करते हैं। जैसे हीट करेंगे तो उसकी सरफेस में क्या मिल जाता है, हमें इम्प्योरिटी मिलती है। और जो सरफेस में चूना मिलाने के बाद जो सरफेस में इम्प्योरिटी आई उसे हम क्या बोलते हैं, स्कम बोलते हैं। उस स्कम को रिमूव कर देते हैं। उसके बाद जो लिक्विड हमें बचता है उस लिक्विड में से हम लोग क्या करते हैं, सी ओ टू और एस ओ टू को पास करते हैं। जो सी ओ टू और जो एस ओ टू होती है वो उस जूस में प्रेजेंट कैल्शियम से क्या करती हैं, रिएक्ट करती हैं और क्या करती हैं, उस कैल्शियम का प्रेसिपिटेट बना देती हैं। सी सी ए सी ओ थ्री और सी ए एस ओ फोर के प्रेसिपिटेट के रूप में हमें क्या मिल जाता है, कैल्शियम मिल जाता है। और उस प्रेसिपिटेट को क्या करते हैं हम लोग, छानते हैं, मतलब उस पूरे जूस को फिल्टर करते हैं। फिल्टर करने पर जो प्रेसिपिटेट है वो फिल्टर में रह जाता है और जो नीचे लिक्विड मिलता है उसे क्या बोलेंगे हम लोग, फिल्ट्रेट बोलते हैं। उस फिल्ट्रेट को क्या करते हैं, बॉईल करते हैं अंडर रिड्यूस प्रेशर में। रिड्यूस प्रेशर में क्या करेंगे, बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद क्या करते हैं, उसे क्यों करते हैं कि ताकि वो कंसंट्रेट हो जाए। फिर उसे ठंडा करते हैं क्योंकि उसमें क्या हो जाए, क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस हो जाए। कोई बोलेगा कि उसे अंडर प्रेशर में क्यों बॉईल कर रहे हैं, फॉर कंसंट्रेशन। उसे कूल क्यों कर रहे हैं, क्यों, क्रिस्टलाइजेशन। जैसे ही कूल करते हैं उसमें क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस हो जाती है। उस लिक्विड को क्या करते हैं, एक सेंट्रीफ्यूग मशीन में डालते हैं और सेंट्रीफ्यूगेशन की प्रोसेस करते हैं। सेंट्रीफ्यूग करने के बाद उस जो लिक जो पूरा जो लिक्विड था उसमें से क्रिस्टल अलग हो जाते हैं, लिक्विड अलग हो जाता है। जो क्रिस्टल अलग हो जाता है उसे अलग कर लेते हैं और जो लिक्विड हमें मिलता है उसे हम क्या बोलते हैं, मदर लिक्वर बोलते हैं। उसके बाद जो क्रिस्टल होते हैं उसे क्या करेंगे हम लोग, एक चैम्बर में से पास करते हैं ड्राई करने के लिए। उस चैम्बर में क्या भरा होता है, गर्म हवा भरी होती है और हम उसे ड्राई कर लेते हैं, ठीक है ना। और फाइनली हमको कौन मिल जाता है, Cane sugar हमको मिल जाता है। आगे देखते हैं इसका यूज़। प्रिपरेशन ऑफ ग्लोब्यूल्स किसके लिए यूज़ करते हैं, प्रिपरेशन ऑफ ग्लोब्यूल्स, ग्लोब्यूल्स को बनाने के लिए, पैलेट्स को बनाने के लिए, टैबलेट्स को बनाने के लिए, सिंपल सायरप, सायरप फॉर्म में जो homeopathic medicine आती हैं, सिंपल सायरप को बनाने के लिए एंड ट्राइचुरेशन की प्रोसेस को करने के लिए हम लोग किसका, Cane sugar का यूज़ करते हैं। तो जो Cane sugar है ग्लोब्यूल्स बनाने में, पैलेट बनाने में, टैबलेट बनाने में, सिंपल सायरप बनाने में, ट्राइचुरेशन में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक। तो ये आपका कंप्लीट होता है कौन, Cane sugar.